नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है 15। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Hindi political science model question के बारे में, यानी कि राजनीति शास्त्र क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली। आप इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, आप BA first year, second year, third year, तीनों ईयर के छात्रों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये वीडियो ध्यान से समझते हैं और ये क्वेश्चन को आप याद करते हैं तो I hope आगे आने वाले एग्जाम में आपको इस वीडियो से Political Science रिलेटेड ज़्यादातर जो पिछले कई सालों में क्वेश्चन पूछे गए हैं आपको बहुत सारी आने वाले एग्जाम में हेल्प मिलेगी, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों से जो रिपीट हुए हैं वही मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। वीडियो के लास्ट में कुछ मैं आप लोगों को और भी जानकारी देने वाला हूँ, तो बिना देरी के चलते हैं आगे की ओर। आप सभी को मालूम है कि इस बार जो एग्ज़ाम होने वाले हैं कि ज़्यादातर वो ऑब्जेक्टिव बेस पे ही होंगे, यानी आप सभी को तो मालूम है पहले 3-4 सालों से लगातार एक नया पैटर्न आ गया है कि जो फर्स्ट ईयर वाले एग्जाम होंगे, चाहे बीए के हों, चाहे B.Sc, चाहे B.Com, वो मल्टीपल चॉइस यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे। पहला यानी कि क्वेश्चन एक क्वेश्चन रहेंगे और ये चार ऑप्शन रहेंगे, जो सही होगा उससे आप लोगों को गोला करके फिल करना होता है ओएमआर सीट में। तो फर्स्ट ईयर वाले के लिए ये हो गया। इस बार से क-, कोविड की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम आई है, तो इस वजह से सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में भी ये पैटर्न लागू हो सकता है। कुछ क्वेश्चन तो आप लोगों को मल्टीपल यानी ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेंगे, तो इस वीडियो से उन भी छात्रों को हेल्प मिलेगी जो बी सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के भी हैं। तो तीनों ईयर के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये Political Science के क्वेश्चन है, आप सभी के एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि राज्य को परिवार का विस्तृत रूप किस दार्शनिक ने माना है। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। आपको ऑप्शन मिलेंगे सुकरात, B number sir Henry Mann, C number है एक्यूनास और डी नंबर है अरस्तु। तो जिस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम, बेशक कमेंट करके बता दीजिएगा। ठीक है, इन चारों ऑप्शन में क्या राइट आंसर हम आपको बताएंगे, लेकिन आने वाले दिनों में जब क्वेश्चन टेस्ट सीरीज चलेगी तो उसमें आप लोगों को ही आंसर बताना होगा। ठीक है, राज्य को परिवार का विस्तृत रूप किस दार्शनिक ने माना है उसका नाम है, हम आपको बता रहे हैं। डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा अरस्तु। ओके, जो क्वेश्चन आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे उससे आप नोट डाउन ले कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जो कि आपको बाद में काम आ जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा कि सीमित राजतंत्र का समर्थन किसने किया। नंबर एक है रूसो ने, और बी नंबर है हाब्स ने, और सी नंबर है जॉन लॉक ने, और डी नंबर है लास्की ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, बी, हाब्स ने। ठीक है, तो इसलिए क्वेश्चन बी नंबर सही हो जाएगा। टिक कर लीजिए इस पर आप लोग। मैं आपको बता दूं कुछ वर्ड हो सकते हैं टाइप करने में मिस हो गए होंगे, मिस्टेक हो गई होगी, तो उसे आप लोग इग्नोर कर दीजिएगा। फिलहाल जो भी वर्ड मिस्टेक रहेगा उससे मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कर दूंगा कि ये वर्ड ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हाब्स किस देश के सॉरी, हाब्स किस देश का दार्शनिक था? किस देश का दार्शनिक था? ऑप्शन मिल जाएंगे पोलैंड का, बी नंबर इंग्लैंड का, सी नंबर साउथ अफ्रीका का और डी नंबर अमेरिका का। तो जो हाब्स थे वो इंग्लैंड के दार्शनिक थे, ठीक है, इंग्लैंड देश का दार्शनिक था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर। इस तरह के एग्जाम में कई क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, आप सभी को मालूम है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने ही आने हैं, तो अगर ध्यान से ज़रूर समझिएगा वीडियो को। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि धन की उचित वितरण किस प्रकार की समानता है? ऑप्शन मिल जाएगा प्राकृतिक समानता, बी नंबर आर्थिक समानता, सी नंबर राजनीतिक समानता और डी नंबर उपरोक्त में कोई नहीं। ओके, तो धन की उचित वितरण किस प्रकार की समानता है? ये है आर्थिक समानता, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ध्यान में रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रथम संस्कार के कीटाणु किसमें दिखलाई देते हैं? ऑप्शन मिल जाएंगे देश में, राज्य में, परिवार में, समाज में। तो प्रथम संस्कार के कीटाणु किसमें दिखलाई देते हैं वो है, मैं आपको बता दूं, राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा परिवार में, इसलिए राइट आंसर इसका सी नंबर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य के निर्माण में सहायक तत्व, नंबर एक है रक्त संबंध, शक्ति, सामाजिक प्रवृत्ति और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। जो छात्र रेगुलर क्लासेज कर रहे होंगे या फिर बुक खरीदे होंगे, उसके बारे में कुछ पढ़ा होगा, तो उनको इसके बारे में बहुत सारी जानकारी मालूम होगी। जैसे क्वेश्चन हम बोल रहे हैं उनके अंदर एक वो आ जाएगा कि हाँ ये इस तरह का मैंने कुछ लेस पैराग्राफ या इस तरह का कोई क्वेश्चन मैंने बुक में पढ़ा था। और जो छात्र नहीं अभी Political Science की बुक ओपन की है या फिर आ, ऐसा कह सकते हैं कि क्वेश्चन बैंक, तो उनको थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हो गई हो रही होगी, लेकिन एक दो बार वीडियो आप देख लेंगे, बुक भी पढ़ लेंगे तो समझ में जल्दी आ जाएगा। तो राज्य के निर्माण में सहायक जो तत्व है इनमें से सभी हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है, रक्त सम, रक्त संबंध, सख्त सामाजिक प्रवृत्ति, ठीक है, डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि चीन में साम्यवादी क्रांति कब हुई थी? ऑप्शन मिल जाएंगे 1980, 1965, 1915, 1949। तो चीन में साम्यवादी क्रांति कब हुई थी, उस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनचास। ओके, फिलहाल इस क्वेश्चन का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया पिछले सालों में, इसलिए मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आप सभी को मालूम है, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है इसके बारे में। लिखा है कि प्लेटो की पुस्तक रिपब्लिक का उपशीर्षक है, नंबर एक साम्यवाद, वन न्याय और सी नंबर है आदर्श राज्य और डी नंबर शिक्षा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा साम्यवाद। Okay, A number right answer. Tick करते हैं इसे।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में निम्नलिखित में से आदर्शवादी विचारक माने जाते हैं, ग्रीन, कांट, हीगल में से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निम्नलिखित में से जो आदर्शवादी विचारक माने जाते हैं वो सभी माने जाते हैं, वो ग्रीन है, कांट है, हीगल है, ये सब आदर्शवादी विचारक है, ठीक है। तो इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, इनमें से सभी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा, इस बार भी आ सकता है। अड़तालीस, पैंतालीस, बयालीस, चौवालीस। तो मैं आपको राइट आंसर बता दूँगा, बता दूँ कि ये जो है वो इस व्यवस्था को अनुच्छेद नंबर पैंतालीस में की गई है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्लेटो ने समाज को कितने भागों में बांटा है? यहाँ पर समझ लिखा है, समझ, समझ, लेकिन समाज है, ठीक है, समझ लीजिएगा आप लोग। समाज को कितने भागों में बांटा गया? ऑप्शन आपको मिल जाएँगे five three eight four. Right answer हो जाएगा बी नंबर थ्री, ठीक है। प्लेटो ने समाज को तीन भागों में बांटा है। सभी के आदर्शवादी या फिर आप कह सकते हैं जो भी राजनीतिकवादी थे वो उनके सभी सभी के अलग अलग मतभेद हैं, लेकिन जहाँ पर प्लेटो ने समाज को बांटा है वो तीन भागों में बांटा है। राइट आंसर भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से स्वतंत्रता का रूप है। नंबर एक व्यक्तिगत स्वतंत्रता, बी नंबर नागरिक स्वतंत्रता, सी नंबर प्राकृतिक स्वतंत्रता और डी नंबर में से सभी। तो निम्न में से जो एक स्वतंत्रता का रूप है वो है इनमें से सभी, क्योंकि प्राकृतिक स्वतंत्रता भी एक प्रकार की स्वतंत्रता है और नागरिक स्वतंत्रता और व्यक्तिगत स्वतंत्रता तीनों है, इसलिए राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रूसो का जन्म कहाँ हुआ था? नंबर एक है भारत में, चीन में, फ्रांस में, इंग्लैंड में। तो रूसो का जो जन्म है वो फ्रांस में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि न्याय के आधुनिक दृष्टिकोण में केंद्र बिंदु है। न्याय के आधुनिक दृष्टिकोण में केंद्र बिंदु है नंबर एक समूह, व्यक्ति, सरकार, समाज। क्वेश्चन समझिएगा, ठीक है। तो न्याय के आधुनिक दृष्टिकोण के बिंदु में जो है वो केंद्र में बिंदु है समाज है। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से द मॉडर्न स्टेट के लेखक कौन है? नंबर एक है मैकाइवर, बी नंबर है मैक्सी, सी नंबर ग्रीन और डी नंबर है लास्की। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा द मॉडर्न स्टेट के जो लेखक है वो मैकाइवर है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, ए नंबर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि फ्रांस में राष्ट्रीयता की भावना कब बढ़ी? ध्यान दीजिए क्वेश्चन पे एग्जाम में कई बार आ चुका है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस में राष्ट्रीयता की जो भावना है वो सन सत्रह सौ नवासी ईस्वी में बढ़ी थी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, बढ़ी।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। लिखा है कि राज्य की सबसे उपयुक्त परिभाषा किसने दी? राज्य की सबसे उपयुक्त परिभाषा किसने दी? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे रूसो ने, विल्सन ने, डॉक्टर गवर्नर ने और डी नंबर है लास्की ने। तो जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, राज्य की सबसे उपयुक्त परिभाषा दी थी डॉक्टर गवर्नर ने, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति कब हुई थी? ऑप्शन आपको मिल ही जाएंगे इसमें 1650, 1701, 1651 और 1688। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति सन 1688 में हुई थी, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, ध्यान दीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रमुख जादूगर से राजा बनना आसान है, यह कथन किसका है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे गेटल का, रूसो का, मैकाइवर का, गिल क्राइस्ट का। ठीक है, तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, गिल क्राइस्ट। ठीक है, डी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? नंबर एक है फ्रीमैन ने, बी नंबर लास्की ने, सी नंबर मैकियावेली ने और डी नंबर स्पेन, स्पेंसर ने। तो क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा, राज्य शब्द का जो सबसे पहले, पहले किसने किया था, ठीक है, प्रयोग वो किया था मैक, सॉरी मैकियावेली ने। ठीक है, मैकियावेली ने, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्वतंत्रता अतिशासन का विलोम है या कथन है। नंबर एक लास्की का, सीले का, बो सांके का और डी नंबर है कोल का। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर सीले। ठीक है, क्या हो जाएगा? बी नंबर सीले। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा देखते हैं। लिखा है कि राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत ईश्वर विश्वास करता है? सॉरी, फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या लिखा है? राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत ईश्वर विश्वास करता है? ये ऑप्शन मिल जाएंगे मार्क्सवादी सिद्धांत, बी नंबर दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत, सी नंबर विकासवादी सिद्धांत और ऑप्शन लास्ट मिल जाएगा वो है इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर दैव्य उत्पत्ति का सिद्धांत। ओके, राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि राज्य की प्रारंभिक इकाई है, राज्य की प्रारंभिक इकाई है समाज, परिवार, कुटुंब और इनमें से कोई नहीं। तो राज्य की जो प्रारंभिक इकाई है, जो प्रारंभिक इकाई पूछी जाए तो वहाँ पर बताया जाएगा आंसर इसका परिवार। राइट आंसर इसका हो जाएगा बी नंबर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से राज्य का अनिवार्य तत्व नहीं है, इनमें से राज्य का जो अनिवार्य तत्व है वो कौन नहीं है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे संप्रभुता, सॉरी संप्राप्तता, ठीक है, प्रभुता और बी नंबर सरकार, सी नंबर सुरक्षा और डी नंबर जनसंख्या।
तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सुरक्षा। इनमें से राज्य का अनिवार्य तत्व तो नहीं है सुरक्षा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि राज्य का उद्देश्य है नंबर एक सामाजिक सेवा, सार्वजनिक सुख, व्यवस्था बनाए रखना, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो राज्य का जो उद्देश्य है वो है इनमें से सभी, यानी कि सामाजिक सेवा भी, सार्वजनिक सुख भी, व्यवस्था बनाए रखना। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, डी नंबर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर डी, ओके, इनमें से सभी। तो दोस्तों फाइनली आज के इस वीडियो में मैंने 25 राजनीति यानी कि राजनीति शास्त्र यानी Political Science रिलेटेड इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए मैंने इंक्लूड किए थे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल और इंपॉर्टेंट है। अगर आप क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के जाते हैं तो आने वाले एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव अगर कुछ पूछना चाह रहे हैं तो बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप किसी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा मॉडल पेपर जल्द से जल्द आपको सभी को मैं प्रोवाइड करूँगा। बस आप लोग अपनी कमेंट में अपनी जो भी सजेशन है, कुछ राय अपनी ज़रूर बताइए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।